हेलो बच्चों, welcome to my channel RN GK Hub. स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल RN GK Hub में। आज हम देखने वाले हैं FLN अंकुर वर्कबुक कक्षा 3 विषय गणित का संपूर्ण हल। अभी तक आपने मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, इससे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेंगे। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी ज़रूर करें और यह भी बताएँ कमेंट्स में कि किस क्षेत्र से आप मेरे वीडियो को देख देख रहे हैं। चलिए आइए देखते हैं सप्ताह 5 आंकड़ों की समझ, दिवस 1। क्वेश्चन नंबर 1 है, आप अपने कक्षा के सभी बच्चों को गिनिए और पता कीजिए कक्षा में कुल कितने बच्चे हैं। फिर ये पता कीजिए कितने बच्चों ने फुल आस्तीन के कपड़े पहने हैं और कितने बच्चों ने हाफ आस्तीन के कपड़े पहने हैं। नीचे लिखिए। तो कक्षा में कुल बच्चे, बच्चे कितने हैं? तो मैंने मेरी कक्षा में तो यहाँ पे 25 बच्चे हैं, तो मैंने लिख दिए 25। आप अपनी कक्षा में गिन के लिख सकते हैं। अब उसमें ये देखिए, आप फुल आस्तीन के कपड़े पहने बच्चों की संख्या कितनी है? तो मैंने काउंट करी तो मेरी तो हुई 15। आप अपनी क्लास में देखिए कितने बच्चे पहने हैं। फिर हाफ आस्तीन के कपड़े पहने बच्चों की संख्या निकालनी है तो वो 10 की है। तो किसकी संख्या अधिक है? फुल आस्तीन के कपड़ों की संख्या हाफ आस्तीन के कपड़ों से अधिक है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अब प्रश्न नंबर 2 है, नीचे दिए गए चित्र को ध्यान में देखिए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पे ये चित्र बने हुए हैं, तितली का, चिड़िया का, चींटी का, तो आपको इसके आंसर देने हैं। इस, इनमें प्रत्येक की संख्या गिनना है और लिखना है। तो तितली कितनी है, तो जैसे अपन ने काउंट करी 1 2 3 4 5 6, तो आप बत-, लिख सकते हैं तितली 6 है। अब चींटी कितनी है, तो लाल लाल चींटी गिन लो आप, तो चींटी 5 है। अब ये कितने हैं, केंचुए कितने हैं, तो इनको काउंट किए मैंने 1 2 3 4 5 6, तो 6 है। इसी तरीके से चिड़िया कितनी है, तो चिड़िया को काउंट करा तो चिड़िया हो रही है 7, तो यहाँ पर चिड़िया 7 हो रही है। अब एक क्वेश्चन आता है, किसकी संख्या अधिक है, किसकी संख्या सबसे अधिक है? तो आप देखिए बतख की चि-, संख्या सबसे अधिक है, चिड़िया कह लो या बतख कह लो, कुछ भी कह सकते हो आप। और किसकी संख्या सबसे कम है, तो आप लिखिए, ए, सबसे संख्या कम चींटी की है, क्योंकि ये 5 है, तितली की 6 है, तो तितली की ज़्यादा है, इसलिए चींटी की सबसे कम संख्या है।
चलिए आइए देखते हैं दिवस दो में अपन आंकड़ों को एकत्र करना। क्वेश्चन नंबर वन है, अपनी कक्षा के अंदर उपलब्ध वस्तुओं के नाम लिखिए और उनकी संख्या बताइए। तो ये पांच क्रम संख्या दी हुई है, वस्तु का नाम लिखना है। तो सभी कक्षाओं में होता है कुर्सी, मेज, श्यामपट्ट, चौक, डस्टर। तो मैंने इस तरह लिख दिया है। वस्तु की संख्या भी एक कुर्सी है, एक मेज है, एक श्यामपट्ट है और दो चौक है और एक डस्टर है। इस तरीके से आप भी लिख सकते हैं। अब प्रश्न नंबर दो देखिए, नीचे दिए गए फलों को ध्यान से देखिए एवं उनकी संख्या लिखनी है। तो जिस तरीके से अपन ने यहाँ चींटी, तितली, बतख की संख्या देखी थी, उसी तरह यहाँ फलों की संख्या को काउंट करना है। तो जैसे सेब फल है, सेब फल कितने हैं गिनिए, one two three four five six seven eight nine ten, कितनी है? नाइन। तो आप यहाँ लिखेंगे सेब नाइन है। अब केलों की संख्या कितनी है? One two three four five six, तो यहाँ सिक्स लिख दीजिए। ऑरेंज की संख्या कितनी है? फाइव, तो फाइव लिख दीजिए। और अमरूद की, गुआवा की कितनी है? फोर, तो फोर लिख दिया। तो फलों की संख्या सबसे अधिक किसकी है? सेब की। और सबसे कम किसकी है? अमरूद की। अब अपन देखते हैं आंकड़ों को पढ़ना। नीचे दिए गए आंकड़ों को ध्यान से देखिए और प्रश्नों को हल कीजिए। फलों के नाम दिए हैं यहाँ, आम, सेब, केले, संतरा, और फलों की संख्या दी है। तो आम की संख्या कितनी है? चार। सेब की संख्या कितनी है? पाँच। और केले की कितनी है? छः। और संतरे की कितनी है? तीन। इस तरीके से सबकी संख्या आपको काउंट करनी है। अब फिर आप इन प्रश्नों के उत्तर अच्छे से दे सकते हैं। इसमें आम की संख्या कितनी है? चार। किस फल की संख्या सबसे अधिक है? केले की। सबसे कम कौन सा फल है? संतरा। इस तरीके से आपको लिखना है। अब देखिए प्रश्न नंबर दो है, नीचे दिए आंकड़ों के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक दो तीन क्रम है। चेहरे के भाव, हंसी कितने हैं बच्चों की संख्या में? फाइव। फाइव बच्चों के चेहरे पे हंसी है। नींद कितने बच्चों पे आ रही है? सात बच्चों पे। और रोना कितने बच्चों को आ रहा है? पाँच बच्चों को। इस तरीके से आपको काउंट करना है। फिर यहाँ क्वेश्चन दिए हैं, उनके आंसर आपको देना है। कुल बच्चों की संख्या कितनी है? सत्रह। कितने बच्चे हंस रहे हैं? पाँच। कितने बच्चे रो रहे हैं? पाँच। कितने बच्चे नींद में हैं? सात। इस तरीके से आपको लिखना है। अब अपन दिवस छः में देखेंगे आंकड़ों का उपयोग। नीचे दिए गए आंकड़ों को ध्यान से देखिए एवं प्रश्नों को हल कीजिए। कक्षा में उपस्थित बच्चों के पास वस्तुओं की संख्या देखनी है। जैसे पेंसिल है तीस, पेन है दस, मोम के रंग है पंद्रह, रबड़ है तीस और पेंसिल बॉक्स है बीस। अब अपन को इन प्रश्नों के उत्तर देना है। इनमें कितने बच्चों के पास मोम रंग है? पंद्रह। कौन सी वस्तु है जो बच्चों के पास सबसे कम है? पेन।
इनमें कौन सी दो वस्तुएँ हैं जिनकी संख्या बराबर है, उनके नाम लिखो। तो पेंसिल और रबड़ की संख्या बराबर है। पेंसिल और पेन की संख्या के बीच का अंतर कितना है? बीस का। कौन सी वस्तु संख्या में सबसे कम है, उनके नाम बताओ। तो पेन। पेन सबसे कम है, दस है तो वो सबसे कम है। इससे आपको कम और ज़्यादा का भी ज्ञान हो रहा है, कौन संख्या ज़्यादा है, कौन सी संख्या कम है। नीचे अब प्रश्न नंबर दो में देखिए, नीचे दिए गए फलों को ध्यान से देखिए एवं उनकी संख्या लिखिए। आपके लिए एक उदाहरण दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे तरबूज कितने हैं? एक, दो, तीन। सेब कितने हैं? एक, दो। केले कितने हैं? पाँच। आम कितने हैं? तीन। और अमरूद कितने हैं? चार। इस तरीके से सबकी संख्या दी है तो आपको काउंट कर करके लिखना है। तो बच्चों आपका ये सप्ताह पाँच पूरा होता है और अब अपन फिर से मिलते हैं सप्ताह छः में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी और आप कहाँ से देख रहे हैं। ओके बच्चों, thank.